आज अम्रित वेले गुर्देप पिता जी ने जो पावन हुकम नामा बक्षिस कीता है ए पावन शबद तान साहिब स्रीगुरु रामदास्ची दे उचारन कीती हुई पोड़ी नाल दो स्लोग तान गुरु अमरदास्ची दे उचारन कीते सोरट की वार अंदर आदस्री गुरु गरंत साहिब जी दे पावन अंग 600 तरताली ते अंकत हन ऐस दुनिया अंदर दो तरांदे मनुख आप वेखोगे जो कुछ बोल रहे हन, कुछ खा रहे हन, पहन रहे हन और चाल रहे हन लेकिन एक मनुख ऐसा है जिस्ता खाना, पहन ना, बोलना और करम करना सुख दाई है उपने जीवन अंदर सुख पैदा कर रहे है समाज नों सुख शांती दे रहे है लेकिन दूजे मनुखदा खाना पीना पहनना भोलना चलना करम करना दुख दाई है जिसता उन्हों खुद भी लाब नहीं हो रहा और उस समाज अंदर भी दुख पैदा कर रहा है ता किमे ऐसी अपने जीवन नो गुजारिये जिस करके साड़े जीवन दे अंदर सुख और अनन्द पैदा हुए और किमे साड़ी जिन्दगी दे अंदर साड़े ही करम साड़े जीवन नो दुखदाई बना दिन देने गुर्देब पातिशा ने इस पावन शबद राहिसान नो समझाया है अव बड़े प्यार देनाल विचार करन्दा यतन करिये तन गुरु अमरदास्ची महराज बचन कर देहन माया ममता मोहनी जिन विन दंता जग खाया माया ममता दा मतलम माया दी अपनत माननू मो लैन वाली है जिसने बिना दंदा तोही संसार नो खा लेया है पा तो इदमा पाव ए होया कि माया दी जो ममता है उस ते अंदर मनुक ग्रस्या होया है जिस करके मनुक दुखी और अशान्त है माया की है तन गुरु अमरदास्ची महराज ने बहुत प्यार देनाल समझाया है एह माया जित हर विसरे महो उप जै पाओ दूजा लाया माया सोच जो सानु सारयां देनाल राबवर गा प्यार विहार नी करने दिन दी ओ सोच जो मनुक दे अंदर स्वारत और मो पैदा कर दी है ओ सोच जो मनुक दे अंदर मेर तेर दे वितकरे पैदा कर दी है ता इस सोच दी अपनात ने मनुक नो समूल चाही निगल लया है जिस कर कि एमनुक दुखी और अशान्त है हुन सवाल पैदा हुंद है कि की सारा संसार ही इस सोच दे अंदर निगले आ गया है जांकि इस सोच तों कोई बचया भी है जांकि में इस सोच तों बचया जा सकता है तान गुरु अमर दास्ची महराज इस सवाल दा उत्तर दे रहने मनमुक खादे गुर्मुक उबरे जिन्नी साच नाम चितलाया मनमुक इस माया दे अंदर गरसे गयने इस सोच दे अंदर मनमुक खदा मतलब आप खुद्रे जो गुरु ग्यान मताबक जिन्दगी नहीं जिन्दे जो कुद्रत दे नेमानु समाज दे नेमानु तरम आदिक दे नेमानु तोड़ दे ने पाव कि जो आप खुद्रे लोकन जिना ने गुरू ग्यान दी अगवाई नहीं लई ओ इनसान इस सोच अंदर ग्रसे गेने पर गुरू दे चरना दी शरन लेन वाले जिना ने गुरू तो ग्यान हासल की था गुरू दे दिते वे ओफ लाइफ नो अपनाया ओ बाच निकले ते उना दी निशानी की जिनी साच नाम चितलाया जिना ने गुरू दे चरना दी शरन लेके सचे नाम दे अंदर चितलाया जिना ने अपने नाम जिना ने साच दे नाल आपने चितनो जोड़या सचे मारग नो अपनाया गुरू दे आशे मताबक जिन्दगी जीवी बिन नामें जग कमला फिरे गुर्मुख नदरी आया गुरु ग्यान तो बिना साचतों बिना सारा संसार ही चला होया फिरता है गुरु ग्यान तो बिना साचतों बिना सच्चे रातों बिना सारा जगत चला होया फिरता है गुर्मुख नदरी आया पर ए चीज भी गुरु दी शरन लेन दे नाल नजरी पेंदी है गुरु ग्यान राहिसानो वे चीज नजरी पेंदी है कि नाम तो बिना यानि साचतों बिना जगत चला हो या फिरत है कमला हो या फिरत है हुन कमले और स्याने दी निशानी की है आम नजरां देनाल वेखी ते कमले और स्याने विच कोई बहुता फरक नजरी नी पेंदा स्याना मनुख भी कुछ खा रहा है स्याना मनुख कपड़े भी पा रहा है स्याना मनुख चाल रहा है स्याना मनुख बोल रहा है तिजेडा कमला है ओवी चाल रहा है ओवी बोल रहा है ओवी कुछ खा रहा है और ओवी कपड़े आदिक पैन रहा हुन फरक की होया फरक केवल इन्हा है कि जो स्याना मनुख है उसनों पता है कि मैं की पाया हुआ है कमले वचारे ने कपड़े पाये हुए ने पर उन्हों पता नहीं की पाया है क्योंकि पागल है उसनों समझ नहीं सूझ नहीं स्याना मनुख चल रहा है उसनों पता है मैं कित्थों आया किदर जाना है मेरी जिन्दगी दा एम गोल की है पर आप सडक दे उते कई बार पागल विचा रहा है नो तुर्दया देखते हो तुरे ओ फिर देने पर उन्हों दी कोई मंजल नहीं उन्हों इस सूझ नहीं कि कित्थों आये है किदर असी जा रहे है स्याना मनुख खा रहा है ता उसनों पता है मैं की खा रहा है एदा नफ़ा नुकसान की है पागल खाते रहा है पर उन्हों ए नहीं पता मैं की खा रहा है स्याना मनुख बोल दा है उन्हों पता है कि मैं की बोल रहा है मेरे बोलांदा रिजल्ट की होईगा कमला मनुख बोल दाता है पर उसनों ए समझ नहीं कि मैं की बोल रहे हैं मेरे बोला दा रिजल्ट की हुएगा एक कमले और स्याने दी निशानी है ता गुरु पातिसा जी कहने ने साचतों बिना सारा संसार चला हुए फिरता है जो साचते रा तो खुंझ गया जो साचते नालो टुट गया वो कमला ही है उन्हों यह नहीं पता कि साचतों बिना मेरी जिन्दगी दा रिजल्ट की हुएगा जे मैं साच नुत्याग देंगा ता मेरा जीवन कितना ओखा हो जाएगा सच्दिरा नुत्यागं देनाल जगत अंदर के में दुख पैदा हो जंद है साच्देनाल व टुटंदेनाल के में जन्दगी वीच रोग पैदा हो जंदने पर में शर्ते पुलयां व्यापनसब ल पर सारे नहीं पुले पुले ओने जो आप फुद्रे ने जदो गुरु चरना दी कोई शरन लेंदा है गुरु ग्यान मताबक जिन्दगी भी बीत अंदा है ता उनो एचीज समझ आजंदी है और चार्च फेरे उवस्त प्रबूनो तकदा है तंधा करतें नहिफल जनम गवाया सुख दाता मन ना वसाया गुरु पातिशा जी कहने ने जो आप फुद्रे लोक ने सारी जिंदगी कजिये कर दें ही मनुखा जनम नो विर्थ गवालन देने और सुखा दी दात देन वाले साचनो प्रबू नो प्रबू दे गुना नो किर्थ करंदा सिधानत देता है किर्थ और तंधे विच फर्क की है देखो तिन गलान है काम करन तो पहला सानो सोचना चाहिए कि जो मैं काम कर रहा हां एदनल मेरा कोई नुकसान ते नही घुगा दूजी गाल एस सूचनी चाहिए है कि जिसते वास्ते मैं काम कारे हैं ओधा नुक्सान थे नहीं होईगा दीजी गले के सोचने चाहिए है कि जीड़ा मैं क्कम कारे हैं इस ते नाल किसे औंस नुक्सान थे दुख पहुँचदह मीव ले जिस कंम देनाल मैंनों सुख मिले जिस कंम देनालों सुख मिले वो कंम कृत बन ये जंजाल और दुखांदा कारण बन दने गुरु पातिशा जी केंदने मनुख ने जो आप हुद्रा है उन्हें साचनू सची प्रभूदे गुणानू जो सुखांदा दाता है उन्हों मानविच निवसाया सारी जिंदगी साचनालो तुटके कज़गी ही करदा रहा नानक नाम तिना को मिलेया जिनको तुर लिख पाया इन नाम साच उन्हानू मिलेया है गुरु पातिशा जी केंदने जिनना दे अंदर तुर तो ही पाव संसार दे अंदर चले रहे रब दी रजा मतावक अंदर जो शुब गुणा दे संसकार ने उन्हा मतावक जो संसकार उक्र ताँ असी अपनी जिन्दगी अंदर साच लिखना है सचे संसकार अपने जीवन अंदर पैदा करने ने साच दे नाल जुड़न दा यतन करने हुन गुर्दे पाथशा सानु समझारे ने कारही में अम्रित पर पूर है मनुखा साधना पाया जो आप खुदरे मनुखने उन्ना ने अम्रित दा आत्मक जीवन देन वाले नाम जल दा साच दा रास नहीं माने जदों की एदे कार्दे अंदर हिर्दे दे अंदर ही आत्मक जीवन देन वाला नाम जल मौजूद है हर इंसान दे अंदर सत्संतोक, दया, तरम, तीरज, ज्ञान, विराग, निमानता, सेवा, सिम्रन, प्रेम, पुर्बाननी, निर्पैता, निर्वैरता दे गुण मौझूद ने कोई मनुखे नी कैसकदा कि मेरे अंदर साच नहीं मेरे अंदर दया नहीं हर इक दे अंदर मुझूद है पर मंदे पिछे तुर्ण वाले मनुख ने आप हुद्रे पन करके इनना गुणानू अपनाया नहीं इनना गुणानू वर्तों विच लियांदा नहीं इनना गुणा दा रास मानया नहीं ता गुरुपात्षा जी के नने मंदे पिछे तुर्णवाले आप हुद्रे मनुख ने अंदर वस्ते शुब गुणा दा अनांद और रस नी मानया और उन्हें अपने जीवन नो व्यर्थ गवाया है कि में गवाया है ज्यों कस्तूरी मिरगना जाने प् परम्दे विच पुलाया हुआ पटकदा रहनदा है एदर चाड़िगा विच दूजे पासे चाड़िगा विच मुँ मारदा आखिर ऐसे तरह पटकदा हुआ ओ किसे शिकारी दे हद्धे चड़ के जान गुआ बेंदा है ता मनुख भी बाहर सुख और शान्ती नों लब परम्दा यतन कर रहा है कि शायद मेरे अंदर पदार्था करके सुख शान्ती आजाए जहूर विकार कमान दे नाल शान्ती आजाए गुरु पादिशा जी कहने ने प्यारया सुख ते तेरे अंदर प्या है तेरे अंदर तेरी सोच दे अंदर तेरे मन अंदर दिमाग सही वर्तों करें साच है दया है प्रेम है ए तिरे अंदर मौजूदन है पर तु एना नो समझदानी एना करके सुख पैदा होने पर एना दा त्याग करके बंदा बाहर पठकदा फिर दै एही एदी मानमुक्ता दी निशाननी है गुर्मुक्ष विरले सोजी पई तिना अंदर ब्रहम दिखाया विरले गुर्मुका नो समझ पैंदी है गुर्मुक्ष दा मतलब जो गुरु दे चर्ना दी शरन लेंदा है जो गुरु दी मात्दातार नी हन दा है जो गुरु दे दस सई उक देश मताबक जीवन जिन्दा है ग्यान गुरू दी अगवाई दे अंदर जो जिन्दगी जिन्दा है उना नो सूझ पैंदी है उना नो समझ पैंदी है ते उना नो फिर प्रमात्मा जिड़ा है राब जिड़ा हिर्दे दे अंदर ही नजरी पैजन्दा है सारे आंदे अंदर पसरे हुई उस रंकार नो ओदेखदा है फिर उना नो इस सारा संसार उस राबदा ही रूप नजरी पेंदा है तानमन शीतल हुए रसना हरसाद आया उना दा मन और तान ठंडे ठार हुः रंदेने क्योंकि उन्हाने रसना दे नाल सचे नाम सचे गुना दा रस माने आहंदा है ता रसना दे नाल असी साच बोलने रसना दे नाल जवान दे नाल रब्मी गुना दी रब्मी रजा दी गुरू दी पावन बानी दी गाल करनी है ता जिन्ना ने रसना दे नाल उस मालक दी सिफत सला किती उन्ना दा तन मन ठंडा ठार हो गया शब्दे ही नाओं उपजे शब्दे मेल मिलाया शब्द दा मतलव गुरू दा उपदेश नाम हिर्दे बिच करदा है अंगूर मारदा है पाव उगदा है यानि वस्ता है ता सत्वर दे शब्द दे राही गुरू दे उपदेश दे नाल ही साच अंदर पैदा हुंदा है साच दे नाल मनुख जुड़दा है और शब्द राही गुरू उपदेश राही ही साच दे अंदर बंदा समा के साच दा रूप हो जन्दा है गुन कह गुनी समामनया गुन गानदा गानदा गुनी राबदे अंदर समा के एमनुक राबदा ही रूप हुजणत है गुरुदे उप्देश राहिए ताज सीम सप्रभुदे अंदर लेन हो सकीए ओ दे वास्त एकको ही चीज़ है गुर्मत आशे अनुसार जिन्दगी जीनी बिन शब्दे सब जग बोराना बिर्था जनम गवाया गुरू ग्यान तो बिना सारा संसार चला होया फिरता है और मनुख गुरू ग्यान तो बिना अपने जीवन व्यर्थ और बेकार गवारया है गुरु ग्यान तो बेना सारा जगत चला होया फिरता है यानि ओ इन्सान जो गुरु ग्यान दी अगवाई मताबक जिन्दगी नी जिन्दा बेसमझ है कितनी बेसमझी है मनुख दी कि ये दे अंदर सारे गुण मौजूद होन ए सारिना शक्तियां दा महलक होवे सरब शक्तिमान प्रबु इदे अंदर वस्ता होवे और ए शुब गुनादा तारनी हो सकता होवे सुखी और शान्त रह सकता होवे लेकिन फिर भी सुखी और शान्त ना रहे फिर भी ये बंदा दुखी रहे ता इस वर गा बेसमझ कौन होईगा ऐस दुनिया वल जड़ो चात मार दे हां ता दुनिया में विच किसे भी शेय दी ता काट नहीं है कोई भी ऐसी शेय नहीं जो मनुखनों चाहिदी होवे ते ऐस कुद्रत दे विचना होवे ये थे अनंत पदारत ने ये थे अनंत किसंदी वनस पती है फुल और फाल ने फिर मनुखनों इस कुद्रत ने केड़ा वड़ा दिमाग बक्षिया है ये सोच सकता है नमी तो नमी ये खोज कर सकता है लेकिन उस दिमाग दी बंदा गलत वरतों करे उस ग्यान दी बंदा गलत वरतों करके आपने वास्ते दुख और अशानती सहड लवे ताए बहुत वड़ी पोली होईगी ना मनुखने अपने दिमाग दी वरतों के में गलत वरतों दी नाल कीती जिमें मसाल वजों अंगूर ने ताँ कुद्रत ने कितना सुन्दर फल पैदा कीता जिस्ते नाल सानो शरीर काकत मिल दी है अंगूरां दा वरतों जड़ी है दुआईयां बनान दे अंदर वी कीती गई लेकिन कुछ लोगा ने ऐसे अंगूर दे नाल शराब आदिक त्यार कर ले हुन वरते आता दिमाग ग्यान दी वरतों कीती ता सही लेकिन गलत कीती उस शराब ने इस्ता नुकसान कीता ताहुन मनुक अपने दिमाग दी वरतों की में करेगा अपने अंदर पै हुए ग्यान दी वरतों की में करेगा एदिती डिपेंड करेगा ना मनुक ने परमाणू शक्ति दे नाल, बिजली कारदा हूर बहुत कुश बनाया लेकिन इसने परमाणू बामभू बनाले जिस दे नाले पूरी परज़ा और असान सार तहष ने ऐस सो सकता है हुन गालता वरतों करन दी जे ना सकारात्मक वरते गुणा वास्ते वरते प्यार वास्ते वरते ता एदाकार एदा परिवार स्वर्ग हो सकते लेकिन मनुख ने अपने दिमाग दी वरतों ही गल्द किती चुगलिया अफवाहा चूट करप्शन रिश्वत खूरी जाती वाद आदिक हुन जदो बंदा इस दि माग दी वरतों ही गल्द करेगा पदार्थां दी वरतों गल्द करेगा ता ऐसे मनुख नो सुखी और शांत कौन कर सकता है इसलिए गुरू पातिशाजी के इनने बिन शब्दै सब जग बोराना बिर्था जनम गवाया गुरू उपदेश तो बिना जगत चला हुआ फिर् गुर्मुख पाया गुरू पातिशाजी कहने ने की गुरू दा एक शबद गुरू दा उपदेश गुरू दा ग्यान ही आत्मक जीवन देन वाला है नानक गुर्मुख पाया गुरू दे चरना दी शर्ण विच ओन वालया ने ही उस ग्यान दी दात हासल कीती है इसलिए इसी गुरू दे चरना दी शर्ण विच ओना है कि सानु ग्यान दी सही वर्तों करन दी समझ मिले बिबेक बुद्ध मिले हार परियो स्वामी के द्वारा दी जै बुद्ध बुद्ध का बिबेक बुद्ध मिले बिबेक बुद्ध नो असी वरत सकिये सानों समझ होए की ठीक है की गल्ट है की हानी है की लाब है की दुख है की सुख है कीड़े रास्ते नो असी अपना के सुखी और शान्त हो सकते हैं इसलिए गुरु दी पावन चरना दी शर्न विचाईए, गुरु पत्षाजी दी पावन बाणे नो आप पढ़िए विचारिये, गुरुभानी मताबक जिन्दोगी जीविए। और गुरु दी शर्नवे चौनदा पाव ही एह है कि पात्षा में अपनी मात्याग गुरु ग्यान मताबक जीवन बितावांगा। तन गुरु रामदाश्ची महराज सानो समझान देहन सो हर पुरुख अगाम है कोकित बिद पाईए कि है पाई दस ओहरी अगाम है अगाम दा मतलब अपाँच है रम्या में होया है पुरुख भी है रम्या में होया है ते अगाम में है उन्हों किस तरीके दिनाल पाया जाए जिदा रम्यामी है और जो अगम है उन किमे पाया जा सकता है जो है पहुंच तो परे किमे पाया जाए ताँ गुरु पातिशा जी अगला सवाल कर देने तिस रूप ना रेख अद्रिश्ट कहो जन क्यों ते आईए जिदा कोई रूप नहीं जिस्ती कोई रेख नहीं जिदा दिस्ता भी नहीं उदा त्यान किमे तरिये कि उदा त्यान तरिया जा सकता है जिस्ता कोई रूप रेख रंग आकार नहीं है त्यानता किसे अकारदा ही तरिया जा सकता है ताँ गुरु पातिशा जी कहें जिस्ता कोई रूप रेख रंग आकार नहीं उदा त्यान किमे त निरंजन जो माया दी मैल तो रहत है और जिड़ा अगम है पहुँच तो परे है मैं की आख के उदी सिफ़त सला करां। जो निरंजन माया दी मैल तो रहत है माया तो रहत है पहुच तो परे है मैं की आख के उदी सिफ़त सला करां। कि में उदे में गुन गामा जिस आप वुझाए आप सो हर मार्ग पाईए गुरु पातिशाजी के ने कहीं पाई जिस मनुक नो आप समझ दिन्दा है ओ प्रबू दे राहां ते तुरदा है ता उनो सिमरंदा एक ही टांग है कि ओ अंदर बैठा है हुआ है अंदर बैठा प् अैस कुद़रत दे अंदर चार चुफेरी नजरी पैरी है लाओ उफ नेचर जो कुद़रत दे नेम ने क्योंकि पूरी कुद़रत किसे नियम दे अंदर चल रही है तर्ती है चंद्रमा है सूर्ज है ग्रह नक्षत्र तारे आदिक ने अनंत आकाश गंगावा ने केड़ा वड़ाई ब्रहमांड खंडबंडल ब्रहमांड ने इस सब नेम बदने किसे नेम दे अंदर चल रहे ने किसे नियम दे अंदर चल रहे ने फसलां उगरेंगाने वनस्पती उगरे ही है जीव जंद पैदा हो रहने इन्ना दे जीवन दे संचालन हो रहा है मौत आ रही है इसारा किसे विदी विदान दे अंदर नीमावली दे अंदर है ताँ जदों मनुख इस नियमावली नू वेखदा है गोह दे नाल तकदा है ते उस नियमावली दे अंदर तुर्दा है रब दी रजा दे अंदर तुर्दा है एही है उदा सिमरन एही है उदी पगती एही है उदी बंदगी की रजा और पाने दे अंदर तुर्या जाए हु पूरे गुरू ही उस्तादिदार करवाया है। ए मेरे नित्रो ए विश्व ए संसार जो तुसी देख रहे हो इन रंकार तो वक्रा नहीं है। कबीर जी रब किते है तराब वारे पगत कबीर जी केंदने लोगा परम ना पूलो पाई खालक खालक में खालक पूर रहो सरब ठाएं कि हे लोको किसे परम और पुलेखे विचना पवो की राब ऐस खलकत तो वक्रा है। खलकत उस रब दे विच्चे ते रब ऐस खलकत दे विच्चे एदोवे वक्रे नहीं हन एको ही रूपने। पगत कबीर जी किनने प्यार नल समझान दे हन कि जदो में बड़े गोदे नाल ऐस सार नो तक दा हां ता मैनू राबतों बिना कोई होर नजरी पेंदा ही नी दोई दोई लोचन पेखा हों हर बिन और न देखा नैन रहे रंग लाई अब बे गल कहन न जाई हमरा परम गया पह पागा जब राम नाम चित लागा जदो प्रभू दी रजाते अंदर चित लग गया मेरा परम दूर हो गया और हुन मेरे तो बे गल्दा मतलब दूजी गल्था कई ही नी जन ही मैं कैं नी सकता कि रब मेरे तो संसार तो वक्करा है तार गुरू पाथशा जी का नने जिसनों में दिखाया है पहाव गुरु दी शर्नी पैके ही एस समझ आंदी है इसलिए गुर सेवा पाईये गुरु दी दसी कार कीतियां ही मिल रहा है जी ऐसी ऐसी जिन्दगी पानी है जी राब दे अंदर अपेद होना है तो दे वास्ते एको ही सादन है गुर सेवा पाईये गुरु दी सेवा करके पाव गुरु दे दसे रहां दे तुरके गुरु दे बक्षिस कीते हुए वे ओफ लाइफ नू अपनाके गुरू जी ने जो सानु जीवन जुगत समझाई है ऊस जीवन जुगत न अपना के अक्खां दे नाल गुर्मत आशे अनुसार तकुना जबान सादे सचे और प्यारे बोल बोले हथां दे नाल सची बंदा किरत कार करे कन्णा दे नाल साच सुने और मनकर के साथ सोचे और पैरान दे नाल सिद्दे मारक दे उत्ते तुरंदा यतन करे गुरू दे दसे राहा अंसार ही असी चल के उस मालक दे अंदर अपेद हो सकते हां साड़ा जीवन सुखाला हो सकता है साड़े जीवन अंदर सुख अनंद खेडा प्रसंता पैदा हो सकती है ऐसंसार एक सुहावना बाग हो सकता है साड़ा ऐसंसार बेगम पुरा और स्वर्ग हो सकता है इसलिए जरूरत है केवल अपने मतनों ग्याननों जीवननों सही राहा ते तोरं दी संसार दे हर पदारत दू ठीक कांग दे नाल वर्तं दी कोई भी ऐस तुनिया दे अंदर शे अपने आप दे अंदर दुखदाई और सुखदाई नहीं है हर शे ही सुखदाई है जे उदी वर्तों ठीक करिये मसालव जो अग है हुन आग साध्य वास्ते कितनी सुखदाई है जे आग ना होए ता कोई पो उजन त्यार नहीं होएगा आग ना होए ता साध्यां बिल्ड़ना वगेरा कुछ भी त्यार नहीं होएगा ता आग किन्नी चंगी है जिस ते नालसी पो उजन आदिक त्यार कर देया सुख़दाई है पर यही आग जदों किसे देल पाके लाद है तो दुख़दाई है गाल्ता वर्तों दिए नहींब इस आग दी वर्तों कि में करांगे पैसा है ताँ पैसे दी वर्तों इन्मों सुख़दाई और दुखधाई बनाएगी कितने लोग ने जो अप पैसे दिनाल अपने बच्चेयां उपड़ान देने किसे लोड़ वंदा सहुख कर देने और पैसा जो कमान देने उस साचनु अधार बना के कमान देने सची सुची किर्थ करके पैसा कमान देने बजट ठीक अपना रख देने और किसी दी हेल्प भी करदेने आप भी उस पैसे देना नाल सुख मान देने लेकिन ओहीं पैसा है जो दो नमझर देतन देना कुछ लोग क्मान देने ओधनल शराबा वगेरा पीं देने नशे करदेने ओहीं पैसा दुखदाई होजन दे ता ऐस दुनिया दी हर शे सुखदाई हो सकती है जे उदी वरतों ठीक किती जाए जे उदी वरतों ग्यान दे नालस गुरू दी अगवाई दे अंदर किती जाए ता साड़ा हर करम सुखदाई हो सकता है जरूरत है गुरू पात्षाजी दी पावन बानी पढ़के सुनके जदो असी गुर्मत आशे अनुसार जिन्दगी जीवांगे तैसन सार दे चार चुफेरे मालक दा नूर उदा जहूर उदा जल्वा नदरी पवेगा गुरू पातिशा जी रहमत करन असी गुर्मत आशे अनुसार जीवन जी सकिये आपने बड़े प्यार त्याननल सर्वन की ता तान्वाद हुया पुलादी खिमा गाज के बुलाओ जी वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फत्फ